अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हम Evs का चैप-, न्यू chapter स्टार्ट करने जा रहे हैं, chapter नंबर 18, जो आपकी बुक में है पेज नंबर 91 पर। तो सबसे पहले तो आप अपनी बुक्स ओपन कर लें। पेज नंबर 91 पर है chapter नंबर 18, होम्स ऑफ एनिमल्स, यानी जानवरों के घर। होम्स ऑफ एनिमल्स यानी जानवरों के घर। आपने सुना है कभी जानवरों के घरों के बारे में? जानवर तो आप सबने देखे होंगे, आ, किसी ज़ू में देखे हों या अपने गली मोहल्ले में देखे होंगे, बिल्ली, कुत्ता। आपको पता है उनके घर भी होते हैं? क्या उनके घर बिल्कुल हमारी तरह होते हैं जैसे हमारे घर होते हैं? ईंटों के बने हुए, जहाँ पर दो रूम होते हैं, एक किचन होता है, टॉयलेट, बाथरूम होता है, ऐसे घर होते हैं जानवरों के। देखे हैं आपने जानवरों के घर बेटा? कैसे होते हैं जानवरों के घर? आज हम Evs के chapter नंबर 18 में जानवरों के घरों के बारे में जानेंगे कि उनके घर कैसे होते हैं। क्या उनके घर हमारी तरह होते हैं जैसे घर हमारे होते हैं, या हमारे से अलग होते हैं, अलग तरीके के घर होते हैं? तो वो हम आज जानेंगे कि कैसे घर होते हैं जानवरों के। तो उम्मीद है आपने अपनी बुक्स ओपन कर ली होंगी। पेज नंबर 91 है आपका Evs की बुक में, लेसन नंबर 18, chapter नंबर 18। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वेयर do animals live? जानवर कहाँ रहते हैं? Animals also need a home to live. जानवरों को भी ज़रूरत होती है रहने के लिए घर की। Some animals live with us as pets. कुछ, अ, कुछ जानवर जो होते हैं वो हमारे साथ रहते हैं। कैसे रहते हैं हमारे साथ? पालतू बनकर। सम आर टेम्ड, और कुछ जानवर कैसे होते हैं? टेम्ड होते हैं, यानी एजुकेटेड होते हैं, शिक्षित होते हैं, उनको सिखाया जाता है। And are provided shelter by us, और हमारी तरफ से उनको क्या दिया जाता है? रहने के लिए शेल्टर दिया जाता है, घर प्रोवाइड किया जाता है। आपने सर्कस देखा है बेटा कभी? आ, तो जो सर्कस वाले होते हैं उनके पास शेर भी होता है और भी बहुत तरीके के जानवर होते हैं। तो क्या वो, आ, सर्कस के लिए जानवरों को पकड़ के लेकर आते हैं और फिर बाद में जंगल में छोड़कर वापस आ जाते हैं? क्या ऐसा होता है? नहीं, ऐसा नहीं होता। वो उन जानवरों को अपने पास लेकर आते हैं और फिर उनको टेम्प्ट करते हैं, उनको अपने लायक बनाते हैं, उनको सिखाते हैं अपने साथ रहना, उनको इस तरीके से ट्रेन करते हैं कि ताकि वो उनको नुकसान ना पहुंचाएं, और उनको घर भी प्रोवाइड करते हैं रहने के लिए, और जो खाना वो खाते हैं उनको वो भी प्रोवाइड करते हैं।
तो इस प्रकार के जानवरों को टेम्ड कहते हैं। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। Write the names of homes of these animals. नीचे कुछ एनिमल्स और उनके होम्स की पिक्स दी गई हैं, पिक्चर दी गई हैं। आपको उन पिक्चर को देखनी है और उसके बाद उन एनिमल्स के नाम बताने हैं, उनके होम्स के नाम बताने हैं कि इन जानवरों के घर को क्या कहा जाता है। जैसे आप सबसे पहले पिक्चर में देखेंगे कि ये एक हट टाइप दी गई है और इसके अंदर क्या है, ये हैन है, मुर्गी है, या मुर्गा भी आप समझ सकते हैं। तो, तो मुर्गे के घर को क्या कहा जाता है? मुर्गा कहाँ रहता है? दड़बे में रहता है। लेकिन उसके घर को क्या कहते हैं? उसके घर को कहते हैं coop, C double O P, coop. अब नेक्स्ट है डॉग। डॉग के हाउस को क्या कहते हैं? डॉग के घर को कहते हैं kennel, K E double N E L, kennel. Dog के घर को क्या कहा जाता है? कैनल कहा जाता है। नेक्स्ट है हॉर्स। हॉर्स के होम को क्या कहते हैं? हॉर्स के होम को कहते हैं stable, S T A B L E, stable. Stable को हिंदी में कहते हैं अस्तबल, घोड़े का अस्तबल, आपने कभी सुना होगा। नेक्स्ट है काउ। काउ के होम को क्या कहते हैं? काउ के होम को कहते हैं shed, S H E D, shed. अब नेक्स्ट है पिग। पिग के होम को क्या कहते हैं? Sty, S T Y, sty. Next है पैरट। पैरट कहाँ रहता है? आपने देखा होगा या कभी घर में पाला होगा पैरट। तो पैरट कहाँ रहता है? पिंजरे में। तो पैरट, पैरट के होम को क्या कहते हैं? पैरट के होम को कहते हैं mounds, M O U N D, mound. Next है बीज या हनी बीज। कहाँ रहती हैं? इनके घर को क्या कहते हैं? मधुमक्खी का छत्ता। ये छत्ते में रहती हैं, तो छत्ते को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Hive, H I V E, hive. Next है आपका शीप। शीप कहाँ रहती है? शीप के होम को कहते हैं पेन। ये भी दड़बे में ही रहती है, लेकिन इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसके दड़बे को? शीप के दड़बे को, शीप के घर को कहते हैं pen, P E N, pen. अब नेक्स्ट है लैंड एनिमल्स, यानी ज़मीन पर रहने वाले जानवर। जानवर भी कई प्रकार के होते हैं, कई तरीके के होते हैं, ज़मीन पे रहने वाले, पानी में रहने वाले। अब कुछ जानवर हमारे ज़मीन पर रहते हैं, कुछ पानी में रहते हैं, और कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो ज़मीन पर भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं। तो अब हम किसके बारे में जानेंगे? लैंड एनिमल्स के बारे में, ज़मीन पर रहने वाले जानवरों के बारे में। Animals live on land in caves.
अब ज़मीन पर कहाँ रहते हैं जानवर? केव्स, गुफाओं में, ट्रीज, पेड़ पर और अंडरग्राउंड यानी ज़मीन के अंदर भी रहते हैं, ज़मीन के नीचे भी रहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं, आपको कुछ पिक्चर दी गई हैं। Lion lives in a den. Lion कहाँ रहता है? डेन में। नेक्स्ट है rabbit lives in a burrow. Rabbit कहाँ रहता है? बरो में, यानी ज़मीन के अंदर गड्ढा करता है और उस गड्ढे के अंदर रहता है। नेक्स्ट है ants live in ant hills. Ant कहाँ रहती हैं? आंट हिल्स में। ये भी ज़मीन के अंदर, ज़मीन के अंदर या ज़मीन के ऊपर हिल्स बनाकर उनमें रहती हैं। कौन? आंट यानी चींटियाँ। नेक्स्ट है monkeys. Monkeys live on trees. बंदरों के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, बंदर कहाँ रहते हैं? ट्रीज पर यानी पेड़ों पर रहते हैं। अब नेक्स्ट है वाटर एनिमल्स, जलीय जीव यानी पानी में रहने वाले जानवर। Fish can swim well in water. जैसा कि आप सब जानते ही हैं, मछली क्या करती है? पानी में बहुत अच्छे से तैर सकती है या एंड ब्रीथ इन ऑक्सीजन, और सांस भी बहुत अच्छे से ले सकती है, ऑक्सीजन भी बहुत अच्छे से ले सकती है थ्रू देयर गिल्स। किसके सहारे से? क्या उनके पास लंग्स होती हैं हमारी तरह? जैसे हमारी बॉडी के अंदर लंग्स होते हैं सांस लेने के लिए, क्या इसी तरीके से लंग्स होती हैं जिसके थ्रू हम सांस लेते हैं? जैसे उसे लंग्स कहते हैं, इसी तरीके से मछली जिसके थ्रू सांस लेती है उन्हें गिल्स कहा जाता है, उन्हें गिल कहते हैं। नेक्स्ट है वाटर बर्ड्स मेक रफ। अब जो पानी में रहने वाले जानवर होते हैं ये कैसे घर बनाते हैं? रफ यानी कठोर, क्रूड यानी कच्चे, nest with twigs near water. घर बनाते हैं, घोंसले बनाते हैं किससे? टहनियों से, पानी के पास। क्रैब्स एंड लॉबस्टर्स, ये फिशेस के नाम है, जैसे झींगा मछली और क्रैब कहते हैं केकड़े को, और लॉबस्टर्स होती है झींगा मछली। Have their own shells to live in, इनकी अपनी शेल्स होती हैं रहने के लिए, अपने।